पुलिस गिरफ्त में खड़ाई एक शक्स ढौगी बाबा तो दूसरा उसका सहियोगी है इनके कारणामे सुनकर आप भोचक के रह जाएंगे तो देखिए इन ढौगी बाबा की ठगी की पूरी कहानी नोटों की गड़ी को धागे में लपेटता ये एक ढौगी बाबा है जिसने सौने बार रुपए को दो गुना करने का जांसा दे कर कई लोगों को अपने जाल में फसाया धोंगी बाबा ने अपने माया जाल को ऐसे फैलाया कि ना सिर्फ कम पड़े लिखे बलकि अच्छे खासे पड़े लिखे लोगों को भी लाखों का चूना लगा दिया जहां से सोबाराम दाकट जो धोंगी बाबा थे उन्होंने अपने चमतकार से लोगों में विश्वास जमानी की सुरुवात की डौंगी बाबा शोबाराम लोगों को विश्वास में लेने के लिए कभी साफी से नोटों की गटिया निकालता तो कभी जमीन से सोने चान्दी किखला जो डौंगी बाबा ने अपने आसपास गुर्गों की ऐसी गेंग तैयार की जो उसमें कभी देवता की छाया होने की बात करते तो कभी उसे चमतकारी संत कहते इस तरह से डौंगी बाबा ने लोगों के बीच चमतकारी होने का ब्रह्म पहला कर उनको अपने जाल में फसाया दोंगी बाबा लोगों से अनुष्ठान के बहाने कलश में रुपए और जेवरात रखवाता था और खुद के अलावा किसी और के हाथ लगाने पर कोईला बनने और स्नाप निकलने का डर दिखाता था वहीं मौकद एक चुरा लेता था इस तरह से डोंगी बाबा ने सेखणों लोगों को अपना शिकार मना कर उनको लाखों का चूना लगाया